हलो दोस्तों नमस्कार अंसिकर रसोई में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जारें पत्ता गोवी और मटर की सबजी तो सर्दी का सीजन चल ला है और इस टाम बहुत जादा बंद गोवी इसको बोलते हैं पत्ता गोवी भी बोलते हैं यह बहुत जादा मारकेट में मिल है तो हम आपको इसका सब्जी बनाने के लिए बताएंगे इज़ी तरीका तो इहां पर आप देख सकते हैं पत्ता गोभी मैं इस तरह से काट ली हूं और मटर को अच्छे से साफ कर ली हूं तो अब चलिए गैस के तरफ तो इहां पर में दो चमश सरसो का तेल ले ली हूं औ और यह अद्रक है लेसन है मिर्चा है तो आपको जितना तीखा पसंद है उससे सबसे मिर्चा और ले सकते हैं अगर आप प्याज और लेसन नहीं खाते हैं तो इसको हटा सकते हैं तो इसको भी हम इसी में डाल देते हैं इसको भी ब्राउन कर लेते हैं और इहां पर हम मेड डालेंगे प्याज, प्याज को भी golden brown कर लेते हूं, यहां पे हम दो प्याज लिए हैं, medium size का प्याज था, प्याज अच्छे से देख रहे हैं, brown हो गया है, जादा brown भी नहीं करना है, तो ऐसे ही करना है, इसमें अब डालेंगे टमाटर, टमाटर को भी अच्छे से भून लेत मेडियम फ्लेंट इसको घुनना है तो यह मारा दो मिनट हो गया है इसको में बीच बीच में चेक कर रही थी तो इहां पी आप देख सकते हैं मटर का कलरण चेंज हो गया है तब इसमें हम मसाला डालेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर है आधा चमच मिक्स मसाला है और ये चोथाई चमच ये गरम मसाला है अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको भी दो मिनट भून लेते हैं तो ये हमारा दो मिनट हो गया है मसाला भुना गया है अब इसमें हम पत्ता गो भी डालेंगे और इसको भी अच्छे से भुनेंगे तो पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसके बास से तो इहां पे हम स्वाद अनुसर नमक भी डाल देते हैं तो आप जितना नमक पसंद करते हैं, उसी के हिसाब से इसमें नमक डाल दीजें. और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं. यहाब आप देख सकते हैं, अच्छे से मिक्स हो गया है. इसको हम एकदम मेडियम फिलेम करके, इसको ढचके, ऐसे रख देते हैं. तो जैसे ये गलेगा वो ऐसे ही पानी छोड़ेगा तो एक दम ये सोप्ट हो जाएगा और पानी छोड़ता रहेगा पत्तगों भी हमको इसमें पानी नहीं डालना है हम ऐसे ही सबजी बनाएंगे तो इसको भग देते हैं दो मिनट के बाद आपको दिखाते हैं तो ये हमारा दो से तिन मिनट हो गया है इसको चेक कर लेते हैं तो यहां पे आप देख सकते हैं पत्तगों भी पानी छोड़ रहा है और जैसे ही पानी छोड़ेगा ऐसे ही सबजी और सोट होता जाएगा और बहुत पर्फिक सबजी बनके तयार होगा तो इसको हमको high film पे नहीं बनाना है, medium film पे बनाना है, अब इसको ढख देते हैं फिर, तो यह हमारा सब्जी कम से कम 10 से 15 मिनट लग जाएगा बनाने में और इसको हम medium film पे ही बनाएंगे high film पे नहीं बनाएंगे तो इसको फिर से हम ढख देते हैं चला के और इसको आप बीच बीच में चेक करते रहें तो यह हम 10 मिनट के लिए ढग दे रहे हैं 10 मिनट के बाद दिखाते हैं तो यह हमारा 10 मिनट हो गया है इसको हम चेक करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं सब्जी बहुत अच्छा हुआ है एकदम अच्छे से गल गय है तो कि यह सबजी बन के तयार हो गए यह सबजी बनाने में सबड़ए बनाने में ऑषलेंगेंगे हमको 15 मिनौट लगा है और यह का मैडियम फिलिम पे हमको बनाना है हाइ फिलिम पे नहीं इसको बीच बीच में आप चलाते रहिए बहुत अच्छा सब्जी बनके तयार होगा अगर हाइफ लिम पर बनाएंगे तो पर्फेट सब्जी नहीं बनेगा तो यह सब्जी हमारा कैसा लगा तो आप कमेंट करके जरूर बताईएगा सब्जी का सौध इतना अच्छा लगता है कि आप चीकन खाना भोल जाएंगे अगर इस तरह से वनाएंगे तो आई होब यह वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक सेयर कमेंट जरूर करिएगा और मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा आज के लिए इतना ही है फिर मिलते हैं नेस्टे वीडियो में धन्यवाद